कोरोना के कहर के बीच प्रदेश में 31 मार्च तक लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शनिवार को स्पष्ट कहा था कि लॉकडाउन के तहत मीडिया और चिकित्सा जैसी चौदह आवश्यक सेवाओं के अतिरिक्त समस्त राजकीय व निजी कार्यालय,
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
Malls, दुकानें, फैक्ट्रियां और सार्वजनिक परिवहन आदि सब बंद रहेंगे और इस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए लोगों को अपने घरों में रहना बेहद ज़रूरी है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान के बाद जनता कर्फ्यू सफल नज़र आ रहा है। राजस्थान के अजमेर के अंदर आज जो तस्वीर या आपको दिखाई दे रही है, इस तस्वीर में आप देखिए बिल्कुल पूरा शहर लॉकडाउन है, बंद है, सभी लोग अपने अपने घरों पर हैं। जो भी आवश्यक काम के लिए कुछ लोग फिर भी हमको नज़र आए, लेकिन ये पूरी तरीके से जनता कर्फ्यू आज सफल नज़र आ रहा है। सड़कें पूरी तरीके से सूनी नज़र आ रही हैं। अजमेर के जो प्रमुख बाज़ार हैं, मदार गेट, दरगाह बाज़ार, केसरगंज, गांधी भवन, कचहरी रोड, ये तमाम वो इलाके हैं जहां बहुत रश होता है। सभी जगह दुकानें बंद हैं, बाज़ार बंद हैं, शहरवासी अपने अपने घरों में इस वक्त रुके हुए हैं। और इसके साथ ही जो ट्रेन भी हैं, ट्रेनें भी आज अजमेर के अंदर केवल दो ही ट्रेनें अजमेर के अंदर आई हैं। बाहर जाने वाली आ, कोई ट्रेन अजमेर से संचालित नहीं हुई है। उसके बाद में एक जो लेटेस्ट अपडेट आया है हमारे पास में, वो अपडेट ये है कि 31 मार्च तक रेलवे ने सभी परिचालन बंद कर दिए हैं। किसी प्रकार से कोई ट्रेन अब कहीं भी नहीं चलेगी। राजस्थान पूरी तरीके से लॉकडाउन है। अजमेर ज़िले के अंदर भी आ, जब भी कोई यात्री बाहर से आ रहा है, चाहे सड़क के ज़रिए चाहे ट्रेन के ज़रिए, उससे कड़ी पूछताछ हो रही है, कहाँ जा रहा है, कैसे जा रहा है। रेल मंडल की ओर से 11 ट्रेनें थीं, उन्हें रद्द रद्द कर दिया गया है। और इसमें पूरे पौने सोलह लाख के जो यात्री थे जिन्होंने अपने टिकट कराए थे, उनके टिकट भी कैंसिल कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ लोग इस समय सावधानी पूरी तरीके से बरत रहे हैं। एक चीज़ ज़रूर सामने आई है कि दूध को लेकर थोड़ा सा संशय बरकरार था, जिसमें अजमेर सरस डेयरी के अध्यक्ष रामचंद्र चौधरी ने सुबह ही स्पष्ट कर दिया है कि दूध की कहीं भी किसी प्रकार से कमी नहीं होगी। हालांकि शहर में सभी जगह पर डेयरियां खुली नहीं हैं, कुछ लिमिटेड डेयरियां हैं जो खुली हुई है, जहां पर दूध मिल रहा है। लोग अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं। उसके साथ अजमेर कलेक्टर ने कुछ निर्देश भी दिए हैं, जिसमें कोरोना वायरस के जो संदिग्ध हैं उन्हें पाबंद किया गया है। जिले में होम आइसोलेटेड कोरोना संदिग्ध हैं उनके लिए एडवाइजरी जारी की है और उसमें स्पष्ट कहा गया है कि उल्लंघन करने पर इन सभी लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ऐसे व्यक्तियों को आदेश की प्रति उपलब्ध करवाकर उनको प्राप्ति की रसीद भी उनसे ली जाएगी। इसके लिए जिला प्रशासन जो है वो काम कर रहा है और संक्रमण को फैलने से रोकने के उद्देश्य से चिकित्सा सलाह पर ही संदिग्धों को चौदह दिवस के लिए होम आइसोलेशन पर रखने का निर्देश भी उन्होंने दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि संदिग्ध को इनकी पालना के लिए पाबंद किया जाएगा और इसका उल्लंघन ना किया जाए। इसीलिए भारतीय दंड संहिता की धारा एक अट्ठासी के तहत अभियोग भी चलाया सकता है, यानी कि एक कानूनी डर भी स्पष्ट तौर पे दिखा दिया है और उसको भी सरकार प्रशासन अमल में लेकर आएगी। अगर कोई भी संदिग्ध घर से बाहर निकलता है तो उसके लिए भी सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है। यानी कि बिल्कुल स्पष्ट है कि जिस तरीके से आप देख रहे हैं तस्वीर, पूरा शहर इस वक्त आज बंद है। जनता कर्फ्यू का पूरा समर्थन लोगों ने दिया है, शहरवासियों ने दिया है और कड़ाई से इसकी पालना के लिए अजमेर के जो एसपी हैं कुंवर राष्ट्रदीप सिंह, वो भी इस समय पूरे शहर में मॉनिटरिंग कर रहे हैं। लगातार सड़कों पर निकले हुए हैं, राउंड लगा रहे हैं, लगातार जगह जगह पर आपको पुलिसकर्मी नज़र आ रहे हैं, वो खड़े हुए हैं। मेडिकल स्टोर्स जो हैं वो कुछ ओपन हैं, बाकी जगह पर जो गलियों के अंदर हैं वो बंद नज़र आ रहे हैं। उसके साथ सरकार ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कार्यपालक मजिस्ट्रेट की नियुक्ति कर दी है और इस भारी नियुक्त जो संक्रमण है उसको देखते हुए जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट की नियुक्ति की है उसकी भी हम आपको जानकारी दे देते हैं, जिसमें संबंधित कोई भी कोरोना से कोरोना से संबंधित सूचना हो उसको आप तत्काल जिला मुख्यालय पर स्थापित जो नियंत्रण कक्ष बनाया गया है वहाँ पर दे सकते हैं, जिसका नंबर हम आपको बता देते हैं शून्य एक चार पाँच, ये अजमेर का एसटीडी कोड है, शून्य एक चार पाँच दो छः दो आठ नौ तीन दो। एक बार फिर से मैं आपको नंबर रिपीट कर देता हूँ, एसटीडी कोड के साथ में ये नंबर है शून्य एक चार पाँच दो छः दो आठ नौ तीन दो। इसके साथ में उपखंड अजमेर मुख्यालय पर स्थापित दूसरा नियंत्रण कक्ष है, उसका भी मैं आपको नंबर बता देता हूँ, शून्य एक चार पाँच दो छः दो सात एक सात तीन। इस नंबरों पर आप सूचना दे सकते हैं। अगर कोरोना से संबंधित कोई भी सूचना आपके पास हो सकती है, यहाँ से आपको तुरंत तत्काल रिस्पांस मिलेगा। और इसके साथ में जो ड्यूटी लगाई है, प्रभारी बनाए हैं, उनकी भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। जिला मुख्यालय पर स्थापित नियंत्रण कक्ष जितने भी हैं उसमें प्रभारी प्रशिक्षु आर एस श्याम सुंदर विश्नोई को लगाया गया है। उनका नंबर है nine seven eight four zero nine six two zero three. एक बार फिर से नंबर बता देता हूँ, ये प्रशिक्षु आर एस श्याम सुंदर विश्नोई है। इन्हें जिला मुख्यालय पर जो कक्ष बनाया गया है, नियंत्रण कक्ष, उसका प्रभारी बनाया गया है। प्रशिक्षु आर एस एस आर एस एस R S हैं श्याम सुंदर विश्नोई, उनका नंबर है नौ सात आठ चार शून्य नौ छः दो शून्य तीन। इसके साथ में जो उपखंड मुख्यालय अजमेर पर नियंत्रण कक्ष बनाया गया है उसका प्रभार प्रियंका बडगुजर को दिया है। उसके साथ साथ जो थाना क्षेत्र कोतवाली है उसके लिए कोऑपरेटिव बैंक के उप रजिस्ट्रार पारसमल जैन को जिम्मेदारी दी है। किशनगंज के लिए कृषि विभाग के उपनिदेशक वी के शर्मा को जिम्मेदारी दी है। सिविल लाइन के लिए सहायक श्रम आयुक्त विश्वेंद्र सिंह चौधरी को जिम्मेदारी दी है। अलवर गेट के लिए रीको के जनरल मैनेजर एसपी सादरे, आदर्श नगर के लिए जिला परिवहन अधिकारी राजीव शर्मा, दरगाह के लिए प्रादेशिक परिवहन अधिकारी अर्जुन सिंह, रामगंज के लिए कृषि गृह केंद्र के उपनिदेशक ओपी शर्मा को जिम्मेदारी दी गई है। क्लॉक टावर के लिए तबीजी कृषि केंद्र के उपनिदेशक बी एस राठौड़ को जिम्मेदारी दी गई है। गंज के लिए जलदाय विभाग के अधीक्षण अभियंता सी एल जाटव, ब्यावर सिटी के लिए जिला परिवहन अधिकारी देवीचंद ढाका, ब्यावर सदर के लिए खनिज अभियंता सुनील शर्मा, केकड़ी के लिए जिला परिवहन अधिकारी प्रकाश टहलियानी, विजयनगर के लिए नगरपालिका के अधिशासी अभियंता को जिम्मेदारी दी गई है। रिको के लिए रीजनल मैनेजर कमल किशोर मीणा और पुष्कर के लिए प्रशिक्षु आईएएस नित्या को कार्यपालक मजिस्ट्रेट लगाया गया है। सरकार पूरी तरीके से मुस्तैदी अपनी दिखा रही है, पूरी तरीके से तैयार है। सरकार ने स्पष्ट कर दिया है किसी भी प्रकार से लोगों को अपने घर से बाहर नहीं निकलना है, धारा एक सौ चवालीस की पालना करनी है। जनता कर्फ्यू आज जो लगाया है उसकी जो पालना इस वक्त पूरा शहर पूरा राज्य कर रहा है, ऐसी ही पालना उनको इकतीस मार्च तक करनी है। चिकित्सा मंत्री ने भी इस पर, रघु शर्मा ने भी स्पष्ट कर दिया है कि राज्य की सभी सीमाएं सरकार के माध्यम से सील कर दी गई हैं, आने जाने वालों पर सख्ती होगी। ऐसे लोग जो गांव शहरों में आकर रह रहे हैं उन्हें खोज खोज कर निकाला जा रहा है, यानी कि वो लोग जो संदिग्ध लोग हैं और जगह जगह पर रह गए हैं, वो अपने आप को बता नहीं रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग के सामने नहीं लेके आ रहे हैं, उनकी तलाश शुरू हो गई है। इसके लिए राजस्थान सरकार के कर्मचारी युद्ध स्तर पर काम कर रहे हैं। राजस्थान में जो लॉकडाउन हुआ है उसको वास्तव में लॉकडाउन रखा जाए, इसके लिए गरीब उनके जो गरीब हैं उनके लिए भी सरकार बड़ा अभियान चलाने चलाने की घोषणा कर चुकी है। लेकिन अजमेर में आज जो तस्वीर नज़र आई है वो तस्वीर थोड़ी सी लापरवाही वाली तस्वीर सामने आई है, जहां देखा गया है कि जो गरीब वर्ग है, सड़कों के किनारे रहने वाला वर्ग है, उनके लिए यहाँ पर फूड की व्यवस्था नहीं की गई है, उनके लिए आ, मास्क की व्यवस्था नहीं यहाँ पर नहीं हुई है, सैनिटाइज़र की व्यवस्था नहीं हुई है। हालांकि अजमेर नगर निगम की जो टीम है उसके माध्यम से पूरे शहर को सैनिटाइज़ किया जा रहा है, लेकिन फिर भी ये जो एक बड़ा खतरा भविष्य में बन सकता है उसको भी सरकार को ध्यान में रखना पड़ेगा। लॉकडाउन पूरी तरीके से है, सारी चीज़ें बंद कर दी हैं। जो लेटेस्ट अपडेट आया है उसमें जो रेल सेवाएं हैं वो पूरी तरीके से बंद कर दी गई हैं। और उसके साथ आज जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुबह सात बजे से रात के नौ बजे तक का जनता कर्फ्यू का ऐलान किया है, उसकी पालना जिस तरीके से जनता कर रही है बेहद सराहनीय है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अपील की है उस अपील को भी mttv india दोबारा दोहराता है कि शाम पाँच बजे आप ऐसे सभी लोगों के लिए बालकनी में खड़े होकर ताली और थाली बजाएं जो लोग आपकी सेवा में इस समय मुस्तैद हैं, पुलिस के लोग हैं, स्वास्थ्य के लोग हैं, सफाई कर्मचारी हैं। ये लोग जो आपको इस समय इतने हेल्थ इमरजेंसी के हालातों में जो आपके लिए सेवा में लगे हुए हैं, इन लोगों के लिए आपको शाम पाँच बजे इकट्ठा होना है। सरकार प्रशासन भी अपनी ओर से शाम पाँच बजे एक अलार्म पाँच मिनट के लिए बजाएगी। पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के देश के अंदर तकरीबन अस्सी के करीब नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, लेकिन कोरोना को हमें हराना है, इसके लिए हमें लड़ना है। ये जो बुरा वक्त इस समय पूरा देश झेल रहा है, इसको हम सबको मिलकर हराना है। इससे ये चुनौती हमारे सामने है और हम सबको अपने घर पर रहना है, हाथ हमको लगातार धोने हैं। और एक सबसे महत्वपूर्ण अपील जो सरकार प्रशासन कर रही है कि किसी को भी अपने घर से बाहर तब तक नहीं निकलना है जब तक कि बेहद ज़रूरी काम ना हो।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत, तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।